हेलो नमस्कार कैसे हैं आप सब स्वागत है आपका मेरी चैनल में तो आज हम बनाने वाले हैं शादी वाले छोले बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आप घर पे बना सकती हैं और बहुत ही आसानी से ये बन के तयार हो जाएंगे छोले खाने में बहुत टेस्टी लगता है लेक पानी में भीगो दिया था अगर आपको थोड़ा जल्दी है तो आप 5-6 घंटे पहले आप भीगो दे गुनगुने पानी में तो भी अच्छे से फूल जाते हैं उसके बाद देखे हम यहां पर सफेद रंका सूती का कपड़ा ले लेंगे क्योंकि हम छोले को बालेंगे औ और एक लौफ ढाल लेंगे ठुड़ा गर्मियों का मोशाम में इसलिक खड़े मसाले में ध्यूला कम ही डालें अगर सर्द्योंग का हल थो थोड़ा लॉंग्क काली मिल चाह जादा ढल सकते हैं एक बड़ी लाइची डाल लेंगे और एक िंचि दालची का टुकडा और दो हरी लाईचे हम यहाँ पर डाल लेंगे उसके बाद हम इसकी पोटली तयार कर लेंगे और इसे अच्छे से बाद लेंगे तो देखिए कूकर में हमने छोले रख दिये हैं यहाँ पर अब इसमें हम पानी डालेंगे बहुत जादा पानी आपको नहीं डालना है मैंने यहापे आधा किलो छोले लिया है 500 ग्राम इतना पानी डालेंगे जितने की छोले उसमें अच्छे से डूब जाए तो बस इतना ही पानी हमें डालना है उसके बाद हम यहापे मसाले वाली पोटली डालेते हैं मूम पोटली को आप अच्छे से बांद ले अब हम यहापे डाल लेते हैं एक तेज पता इससे छोलो में बहुत अच्छी खुश्बू आईगी खड़े मसालों के अंदर तक मसालो की खुजबू चले जाएगी और एक चमज हम यहां पर नमक डाल लेते हैं और दो आलो को मैंने अच्छे से धोकर का छील लिया है अलो को आपको दो साबूत ऐसे ही डालना है उसके बाद हम इसका धकन ला लेंगे और हाई फ्लेम में आप 5-6 सीटी आने दे उसके बाद 15 मिल् आये ग्येम में तो जब तक छोले उबल है तब तक हम या पर तड़के की तयारी कर लेते होगा तो गैस पर आपे निया पर कडैई रखें रखियां कडाही में हम एक बड़ा चमज यहां पर टेल डालनेंगे अ और दो-3 छोटी चम्मज यह you dev day कि तो भी तो दे स्था में चेशे खाल फेह इस चुले में बहुत अच्छा टेस्षी आता है एक शस चम्मज यह पे डालेनगी जीरा कोिए और अदा चोटी चम्मज हम यहां पर डालेंगे अजवाइन आप जरूर डाले टेस्ट भी अच्छा होगा और साथी साथ डाइजिस के लिए भी बहुत अच्छे होती है और दो बड़े सैस की प्यास को मैंने बारीक काट लिया था और प्यास को हम अच्छे से हम इसमें ब्राउन कर ल लेते हैं इससे प्यास जल्दी पक जाता है उसके बाद दो चम्मज आपर डालेंगे अनारदाना पावडर लिए और जरूर डाले इससे छोले काले तो बनेंगे इस छोले में बहुत अच्छा टेस्ट आता है तो आप अनारदाना डालना बिलकुल न भूले और हमने सूख बहुत अच्छा आएगा काला और साथी साथ उसमें हलका सा खटा बन भी आएगा एक चम्मच हम या पर डाल लेते हैं हरी मिर्ची का पेस्ट आप चाहे तो हरी मिर्ची को बारी काट कर भी डाल सकते हैं और गैस की फ्लेम को आप यहां पे बिल्कुल ही रखेंगे अगर प्य एक चम्मच हम डालेंगे हल्दी पाउडर और दो चम्मच हम यहां पे धनिया पाउडर डालेंगे धनिया पाउडर थोड़ा जादा ही डलता है और मसालों के मुकाबले और एक चम्मच हम यहां पे डालेंगे जीरा पाउडर उसके बाद इने अच्छे से हम मिक्स कर तोड़ा से ओपर से आप यहां पर कसूरी मेथी जरूर डाले कसूरी मेथी चोले में ठोड़ा डालती है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और अच्छे से मीक्स कर लेते हैं मसालों को उसके बाद हम यह डाल लिया एक चोथ ही चम्मज यहां पर हेंग आप झालने दाने हिंक से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इसका डाइजिस के लिए भी बहुत अच्छी होती है उसके बाद धक्कर नगा कि हम मसाले को बहुत अच्छे से पकने देंगे जब तक कि अच्छा सा तेल ना छोड़ दे हम मसालों की जितनी अच्छे से भुनाई हमारे उतने ही टेस्ट्री वनेंगे तो आपको ध्यार रखना है मसाले बहुत अच्छे से पकाने धीमी धीमी आज में तो देखिए छोले भी हमारे उबल के बहुत अच्छे से देखिए सॉफ्ट हो गए है सबसे पहले हम यह पर आलू डालेंगे इससे ग्रेवी भी बहुत अच्छी गाड़ी हो जाएगे हमारी बहुत अच्छी से मैश कर लेंगे अगर हम पीस करके डालते तो आलू हमारे अच्छे से मैश नहीं होते और जो मुपे आते अच्छे नहीं लगते छोले में तो इसल चोले कआई या तु परोपटली निवाए हुआयी है है जरूर इसी तरीके से बनाए और देखि करेकूंपे दाला लिए लिए लेवियर है ऑजी तो रहा sf आपकी आहि गए जो बीर रहा sagtो मेर भी तो आहिए मेदा आधी चमच्च मेति दाला है डिया की तो बल्च यकाक आधा चमज में आपे गरम मसाला डाल लिया है थोड़ा उपर से हम यहां पर हरा धनिया डालेंगे और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और गरम मसाला हम इसा उपर से ही डालें बहुत अच्छा टेस्ट आता है खुश्बू भी बहुत अच्छा आती है उसके बाद धकर नगा के कम से कम 20-25 मिलट के लिए बिल्कुल लो फ्लेब में हम छोलो को पकाएंगे छोले को हम जितनी धीमी धीमी आज पर पकाते हैं छोले उतने ही टेस्टी बनते हैं और अंदर तक मसालो का फ्लेवर चले जाता है तो आप बिल्कुल यही तरीका बन अपनाएं तो ही आपके छोले बिल्कुल पाफेक्ट बनेंगे तो देखें गरम गरम छोले हमारे बनके बिल्कुल तयार हो गये बहुत ही आसानी से आप जरूर बनाएं आप भडूरे के साथ खाएं आप चावल के साथ खा सकती है पूरी के साथ खा सकती है चापाती के साथ खा सकते है बहुत ही टेस्टी लगते है तो यह रही मेरी आज की रेसिपी आपको कैसी लगी आप मुझे जरूर बताईएगा रेसिपी पसंद आई हो तो झाल झाल